दोस्तों गरीबी एक बहुत ही मुश्किल और दुख़द चीज है. गरीबी में इसान को बहुत कुछ महसूस होता है. उसकी भावनाएं बहुत उदासी और दर्द से भरी होती हैं. वह अपने आप को बहुत ही लाचार महसूस करता है. कई बार वह महसूस करता है कि वह कुछ नहीं कर सकता, उसकी लाइफ में कई समस्याएं होती है, गरीबी में रहने वाला व्यक्ति बहुत सीमाओं में फंसा होता है, कई बार गरीब इनसान अपने परिवार को दो वक्त का खाना खिलाने के लिए भी मुश्किलों का सामना करता है, उसके भाग्य में चाहे जो भी खुशियां हो, लेकिन उसे वह खुशियां आसानी से नहीं मिलती, मानो कोई अनकहा नियम हो या कोई कुदरत की ताकत हो, जो उसके पास पैसा आने से रोक रही हो, या कोई ऐसी बात है जो कि वह इनसान गलत कर रहा हो, वह अपने सपनो को पूरा करने में भी हारा हुआ महसूस करता है, लेकिन दुनिया की माने तो हमें हमेशा आशा रखनी चाहिए कि कुछ अच्छा होगा, क्योंकि कहते हैं न, जब रास्ता मुश्किल होता है, तो आपका धीरज और आपकी कड़ी महनत ही आपकी सबसे बड़ी ताकत होती है लेकिन क्या हो, जब आप खेल ही ऐसा खेल रहे हो जहां आपकी हार पक्की हो, जब तुम्हें पता चले कि तुम जो कुछ भी समझने और सोचते आए हो, सफलता और पैसे के बारे में वह सब पाने का कोई तरीका हो, और आप उस तरीके उस नियम से वंचित हो, तब हमारा धीरज और हमारी लाख कोशिशें का नाकाम होना तय है, अगर हमें किसी खेल में जितना है, तो हमें उस खेल के नियम मालूम होना बहुत जरूरी होता है, नियमों को समझने के बाद हम जान सकते हैं कि हमें कैसे नियमों को अपने हित कैसे इस्तमाल करना है, आज हम ऐसे ही क कुछ नियमों को बौध कहानी के द्वारा जाने जानेंगे। लेकिन इससे पहले आप कहानी में डूब जाएं, इस इस्पायर 0609 के वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आज की यह कहानी बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गाव मुक्तिपुर में एक प्रकाश नाम का युवक रहता था, वह अपनी गरीबी से बहुत ज्यादा परेशान था, प्रकाश की जिंदगी बहुत ही कठिनाईयों से भरी थी, वह एक गरीब परिवार से था और उ रहना मुश्किल हो रहा था, एक दिन परेशान होकर वह छोटा मन करके एक पेड़ के नीचे बैठा रो रहा था, रास्ते में उसे उसका एक पुराना मित्र मिला, इस मित्र से मिलने पर उसका चेहरा खुशियों से भर गया, क्योंकि वह अपने दोस्त से बहुत समय बाद म परेशानी, अपने मित्र को बताएं कि कैसे वह गरीबी से परेशान है और अपने घर वालों की जरूरतें भी नहीं पूरी कर पा रहा, दो वक्त की रोटी कमाना भी उसे बहुत मुश्किल हो गया है, तब उसके मित्र ने उससे कहा, मित्र घबराओ मत, यही पास में एक ग पहल हैं कि करोडों अर्बों कमा रहे हैं, जबकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें गरीबी की वजह से एक वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती, आखिर ऐसा क्यों होता है, भगवान तो सबका एक ही है, चाहे अमीर हो या गरीब सेहत, तंदुरुस्त हो या बीमार, और पिर चाहे वह किसी भी जातिका हो, आखिर वह तो सबका भगवान है, तो फिर वह ऐसा क्यों करता है, किसी को धेरों पैसा दे देता है, तो वही किसी को भूखा रखता है, उस गुरु ने उस व्यक्ति की सारी बात सुनी और बोले, बच्चा, तुम बिलकुल सही कह रहे हो वह भगवान हम सभी का है, चाहे वह कोई भी हो, किसी भी जातिका हो, लेकिन हम भी तो सब उसी की परचाई है, तो फिर हम सभी को एक समान होना चाहिए, लेकिन हम भी तो सब एक समान नहीं है, एक जैसे नहीं है, आपस में लड़ते हैं, जगडते हैं, तो भला वह हमें ए एक जैसा क्यों बनाएगा, ये तो सोचने की बात होती है, अच्छा, तुम मुझे एक बात बताओ, माना कि तुम्हारे दो बच्चे हैं, एक बहुत ही समझदार है और वही दूसरा बच्चा, सही नहीं है, वह नशा करता है, पैसा बरबाद करता है, फिर तुम्हारे पास त जानता है, उसे कैसे खर्च करना है, या उससे कैसे और ज्यादा पैसा कमाया जा सकता है, जो इस बात को जानता है, यकीनन तुम पैसा उसे ही दोगे ना, कि उसे दोगे जो पैसा बरबाद करता है, नशा करता है, पैसे की अहमियत नहीं समझता, तुम पैसा उसे बिलकुल नहीं दोगे, भगवान भी ऐसा ही करता है, मैं यह नहीं कहता कि तुम नशा करते हो या तुम गलत हो, बलकि मेरे कहने का मतलब यह है कि तुम यह नहीं जानते कि पैसा कैसे मैनेज किया जाता है, और जो अमीर लोग होते हैं, वह पैसे को मैनेज करना जानते हैं, उनकी कुछ तो वह भी बहुत जलदी अमीर बन सकता है, तब उसे व्यक्ती ने कहा की है गुरू वर कृपिया करके आप हमें बताएं वह कौन सी आदतें हैं, वह कौन से नियम हैं, मैं अपने जीवन में ज़रूर अपनाओंगा तब उसे गुरू ने कहा की ठीक है। बच्चा आज मैं तुम्हें उन नियमों में से तेरह नियमों के बारे में बताऊंगा, जिन्हें अपना कर तुम भी सफल लोगों की लिस्ट में आ सकते और खुशहाली से भरा जीवन जी सकते हो, बस उन नियमों को ध्यान से सुनना और अपने जीवन में जरूर अपनाना. जोन से निकल कर काम करना पड़ेगा. आपके काम में कितनी ही मुश्किल क्यों न हो, लेकिन आपको हर मुश्किल का सामना करके अपने काम को पूरा करना पड़ेगा. जिनके अंदर अपने सपनों को पाने के लिए जोश और जुनून होता है, वह हर मुश्किलों का सामना कर लेते हैं इसी लिए successful का पहला नियम यही कहता है कि आपको कभी हार नहीं मानना है दूसरा नियम यह है कि दूसरों की बातों को सुनना बंद कर दो ज्यादा तर लोग अपने कामों को इसी लिए छोड़ देते हैं क्योंकि वह दूसरों की ज्यादा सुनते हैं वो यह समझ नह पाते कि लोगों का यही काम होता है कि बढ़ते हुए लोगों को पीछे कैसे खींचे और उनके काम को कैसे बरबाद करें अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हो इसके बारे में लोग कहते हैं कि तुम से नहीं हो पाएगा तो उन लोगों को जवाब तुम बिल्कुल मत देना बलक की कॉपी करने लगे हैं तुम समझ जाओ कि आप सफल हो रहे हो क्योंकि लोग सफल लोगों की कॉपी करते हैं असफल लोगों को कोई कॉपी नहीं करता अब से आप जो भी कम करो उसमें इतना को जो की लोगों की आवाज आपको सुनाई न दे इसलिए अगर आप सफल होना चाहते हो तो दूसरों की बातों को सुनना बंद कर दो तीसरा नियम यह कहता है कि रिस्क लेना शुरू कर दो आप कोई भी काम शुरू करो आपको हर काम में रिस्क लेना ही होगा बिना रिस्क लिए कोई भी काम नहीं कर सकते लेकिन अगर आपको सफल होना है तो आपको रिस प्रफुल गलत है क्योंकि सफलता पाने के लिए आपको रात दिन मेहनत करनी पड़ेगी, आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा, आपको अपने काम में रिस्क लेना पड़ेगा और बहुत सारी चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा, आज आप जिसे देख रहे ह जो लोग बुलंदियों को छू रहे हैं, उनके बारे में पढ़ो और उनको जानो, वह कितनी बार फेल हुए हैं, लेकिन हार नहीं माने, वह समय समय में रिस्क लेते गए, और आज कहां से कहां पहुँच गए, और जिस दिन आप भी रिस्क लेकर काम शुरू कर दोगे, उ तुम्हें विश्वास करना होगा कि तुम भी सफल और अमीर बन सकते हो, और सबसे बड़ी समस्या यही है कि ज्यादातर लोग डरते हैं, इससे उनका आत्म विश्वास खत्म हो जाता है, इंसान को यह चह प्रकार के डर हमेशा सताते रहते हैं, पहला गरीबी का डर, दू से सकारात्मक बातें करना शुरू कर दो, हमेशा सकारात्मक बोलने से तुम्हारा और आत्म विश्वास बढ़ जाएगा, हमेशा ही डर का सामना करना सीखो, इससे जीत तुम्हारी होगी, इस बात से समझो कि अगर कोई छोटा बच्चा गिरने के डर से चलना छोड़ दे, तो क्या वह कभी चलना सीख पाएगा, मेरे हिसाब से तो बिलकुल नहीं सीख पाएगा, तो इसी मानसिक्ता के साथ अपने लक्ष की तरफ बढ़ना शुरू कर दो, हजार बार गिरो, लेकिन कभी हार मत मानो, पांचवा नियम ये है कि आप अपने लिए बड़ा लक्ष च पदल दो, आज ही बैठ कर गहराई से विचार करो, और अपने जीवन का एक लक्ष बनाओ, नौकरी चुना, लक्ष नहीं होता पर हाँ, वह जीवन का एक पढ़ाव जरूर हो सकता है, अपना सही लक्ष चुनो, उसे पाने के लिए तीन काम करो, पहला, अपने लक्ष को ए या फिर क्या तुम अपने लक्ष की संबंधित किताबें पढ़ना शुरू कर सकते हो, तीसरा, दिन में कम से कम तीन बार अपने लक्ष को बोल कर पढ़ो, इससे तुम्हारा दिमाग में बात अच्छे से बैठ जाएगी कि अपने दिमाग से तुम क्या चाहते हो, फिर आपको करने में आपको मज़ा आता है, किसी के दबाव में आकर कोई भी काम शुरू मत करो, उनसे कह दो कि मुझे ये काम नहीं करना, क्योंकि अगर आप वह काम करना शुरू कर देते हो, जिस काम में आपका इंट्रेस्ट है, तो उस काम के प्रती आपका मन लगा रहेगा और आपको मज़ा भी आएगा, इसी लिए हर इंसान को हमेशा वही काम करना चाहिए, जिस काम को करने में मज़ा आए, लेकिन वहीं पर अगर आपको काम करते हो, जिस काम के प्रती आपका जरा भी इंट्रेस्ट नहीं है, तो कुछ समय के बाद आप बोर होने लग जाओग इसी लिए डिसिजन भी आपको खुद ही लेना चाहिए कि आपको क्या करना है और क्या नहीं, साथवा नियम ये है कि सबसे जरूरी काम पहले करो, अगर आप अपने सबसे जरूरी काम को पहले खत्म कर देते हो, तो बाकी के बचे हुए काम आपके लिए और भी आसान हो ज जाते हैं, सबसे जरूरी काम को पहले करने से आपका टेंशन खत्म हो जाता है, इसलिए अपने दिन के सबसे जरूरी काम को से पहले खत्म कर लेना चाहिए, आठवा नियम ये है कि आप अपने काम पर फोकस रखो, अगर आपका किसी काम में फोकस नहीं होता, तो आपका का पूरे फोकस के साथ ना किया जाए, तब तक उस काम को करने का कोई मतलब नहीं होता है। इसलिए कोई भी काम करो तो उसे पूरे फोकस के साथ करो। नवानियम ये है कि अपना दिमाग लगा कर खूब महनत करो, सफल होने के लिए आपको बहुत महनत करनी पड़ेगी। आप अगर आप महनत करके अपने काम से रिलेटेड सारी चीजों को सीख लेते हो, तो आप बहुत ही जल्दी सफल हो सकते। सफल होने के लिए आपको अपने फील्ड का मास्टर होना पड़ेगा। और हाँ, महनत के साथ साथ आपको अपना दिमाग भी लगाना है। अगर आप म अज़त नहीं होती क्योंकि वह दिमाग नहीं लगता। इसलिए खूब महनत करो, दिमाग लगाओ और अपने सपनों को पूरा करो। दस्वा नियम ये है कि अपनी गलतियों से सीखो। सफल लोग हमेशा अपनी गलतियों से कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। आप भगव गलतियों को सुधार कर आगे बढ़ो। जो इनसान गलतियों करता है वह उन गलतियों से बहुत कुछ सीखता भी है और उन गलतियों को दोबारा करने से बचता भी है। इसलिए अगर आप कोई काम कर रहे हो और आप से कोई गलती हो जाए तो निराश मत हो ना। अरे गलति उनियां तो वही लोग करते हैं, जो कुछ करने का साहस ही नहीं रखते, वह गलतियां कैसे करेंगे, अगर हार के डर से मैदान में नहीं उतरेंगे, तो तुम्हें जीत कैसे मिलेगी, इस disturbance मैं यही कहूंगा की गलतियों से मद घबराओ, बस कुछ करने का साहस रखो, ग्या र अगर आपके पास अपने फील्ड से रिलेटेड कोई स्किल है, तो वह आपको जिन्दगी में आगे बढ़ाने में मदद कर सकती है, इसलिए ऐसी स्किल्स को सीखो जो आपके काम आ सकती है. बारहवा नियम यह है कि आप अपना लक्ष बना ओ, सफल होने के लिए सबसे जरूरी चीज है, वह है अपने जीवन का लक्ष बनाना, अगर आपके जीवन का कोई लक्ष नहीं है, तो इस जीवन को जीने का कोई फाइदा नहीं, अगर आप घर से कहीं जाने के लिए निकलते लेकिन आपको पता ही नहीं है कि आपको कहां जाना है, तो फिर आप क्या करो, क्या आप ऐसे ही आगे बढ़ते जाओ, यकीनन आपका जवाब होगा नहीं, इसी तरह अगर आपने अपने जीवन का कोई लक्ष नहीं बनाया, तो आप जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे, इसी आज और अभी से ही काम पर लग जाओ, तेरहवा और आखिरी नियम ये है कि लोगों की मदद करो, लोगों की मदद करने से हमारा दिमाग खुद को अमीर समझता है, और फिर वह हमें अमीरी की दिशा में ले जाता है, और वैसे ही हमारी सोच को बना देता है, और यह बात त पता कर उस गुरू ने प्रकाश से कहा कि अब तुम जा सकते हो और इन बातों का पालन करो और फिर तुम मुझसे 6 महीने के बाद मिलना। प्रकाश ने भी गुरू का धन्यवाद किया और वहां से चला गया। और नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना धन्यवाद और नमो बुद्धाय।